हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? uh, तो ये जैसा कि आपको पता है, हमने एक सीरीज़ ऑफ लेक्चर्स लाया है इकोनॉमिक्स के लिए, ताकि आपका इकोनॉमिक्स बहुत ही अच्छे ढंग से कंप्लीट हो जाए और जो जेएसए के क्वेश्चंस है वो आपको आ सके। तो उसके लिए आपको ये सारी सीरीज़ देखनी है। तो विद इन सेवन एट डेज हम इसको कंप्लीट करने वाले हैं पूरे इकोनॉमिक्स को। तो आप बिल्कुल बराबर इसको देखें, आपका इकोनॉमिक्स बिल्कुल साफ और शिफाफ बन जाएगा, हंड्रेड परसेंट आपको क्लियर, क्रिस्टल क्लियर नजर आएगा इकोनॉमिक्स, और सारी प्रॉब्लम्स आपको सॉल्व हो जाएंगी। चलिए, हम पिछली बार मॉनेटरी पॉलिसी, देखो हमने आरबीआई पे दो लेक्चर्स लाए थे, फिर मॉनेटरी पॉलिसी पे एक लेक्चर, ठीक है, वो आपने देखा होगा। और आज मैं आपके लिए लेक्चर नंबर ट्वेंटी है ये सीरीज का and part number two monetary policy का। उन लोगों के लिए रिवीजन होगा जिन्होंने ऑलरेडी पढ़ा है। अब उन वो क्या काम कर सकते हैं, वो वीडियो देखे और जो जो चीज़ें उनको रिपीट हो रही है, यानी जो उन्होंने पढ़ी है उसका रिवीजन हो जाएगा, एंड जो चीज़ें नहीं है आप उसको नोट डाउन कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले मैंने पिछले लेक्चर में मॉनेटरी पॉलिसी जितना है ना वो बोला। अब जो जो बची चीज़ें हैं, कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन है कहीं पे, इस लेक्चर में मैं वो कवर करूंगा, ठीक है। तो आपको सारा जो भी यहाँ पे आपको व्यू हो रहा है, पीडीएफ जो है ये, आपको सारे पे नज़र नहीं रखना, जो जो मैं चीज़ें आपको बताता हूँ, वरना अगर ये सारा पढ़ोगे ना, ये बहुत बड़ी फाइल है, तो इसको कितना पढ़ोगे, आपको जिस जिस चीज़ पे मैं हाईलाइट करवाऊंगा आपको खाली उसी पे नज़र देनी है। और लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आप अभी चैनल पे नए हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए ताकि अगले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुंच जाए। तो हमने पिछली बार आपसे कहा था कि मॉनेटरी पॉलिसी के कुछ ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, ठीक है। इस ये जो मॉनेटरी पॉलिसी है, इस ये इसलिए की जाती है कि कुछ रीजंस होते हैं। क्या क्या रीजंस होते हैं, हमने पहले ही बोला, neutrality of money, stability of exchange rate, price stability, full employment, economic growth and equilibrium in the balance of payment. Balance of payment होता है, अगर आप बैलेंस पेमेंट चेक करोगे ना, ये होता है it is the accounting of international transactions, ठीक है। जो हमारे पास इंटरनेशनल, देखो हम क्या करते हैं काम, हम इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस करते हैं कुछ, ठीक है। मिसाल हमने इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस की, सर क्या मतलब होता है, मान लीजिए आप इसको ऐसे कि भाई अगर हमारे पास ये ये इंडिया है और ये आउटसाइड है, हम कभी कभार आउटसाइड से कुछ अमाउंट लाते हैं या यहाँ से अमाउंट लेते बाहर लेते हैं, ठीक है। तो उसको वो सारी ट्रांजैक्शन, या कभी कभार शेयर्स खरीदते हैं हम किसी दूसरे कंट्री की, या इंडिया में कोई शेयर खरीदता है, तो वो सारी ट्रांजैक्शंस जो है वो बैलेंस ऑफ पेमेंट में रिकॉर्ड किया जाता है, ठीक है, बैलेंस ऑफ पेमेंट में रिकॉर्ड किया जाता है।
एंड हमें मॉनेटरी पॉलिसी इसलिए भी ला, हम लाते हैं ताकि जो बैलेंस ऑफ पेमेंट्स है इसमें इक्विलिब्रियम आए, ठीक है। जितने हम आउटफ्लोज कर रहे हैं उतने आउटफ्लोज और इनफ्लोज में थोड़ा इक्विलिब्रियम आना चाहिए, ठीक है। चलिए अब इन्हीं चीज़ों को हम आराम से देखेंगे वन बाय वन, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या नज़र रखना है, देखो न्यूट्रलिटी ऑफ मनी में तो आपको पता ही है कि भाई आपको मनी जो है वो सप्लाई ऑफ मनी आपको मार्केट में कंट्रोल करना है। उसके लिए मैंने आपको बोला हुआ है कि आपको कैसे क्या करना है, मॉनेटरी चेंजेस कैसी लानी है आपको, ठीक है। रेट्स में इंक्रीज कर सकते हो, ओपन मार्केट स्कीम्स ला सकते हो, वो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। अब एक्सचेंज रेट, रेट स्टेबिलिटी, देखो हमारे पास यहाँ पे आपको याद रखना है कि जब हमारे पास बैलेंस ऑफ पेमेंट में, जो मैंने अभी बोला बैलेंस ऑफ पेमेंट में जब हमारे पास क्या होता है, डिसइक्विलिब्रियम होता है, ठीक है। तो जब हमारे पास बैलेंस ऑफ पेमेंट में डिसइक्विलिब्रियम होता है तो उसको हम कैसे करते हैं करेक्ट, कैसे करते हैं, मूवमेंट से, ठीक है। और इसको बोला जाता था इस, इस मूवमेंट को कि भाई क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं हम कि भाई आप अपनी करेंसी को और क्रेडिट को एक्सपैंड कीजिए जब गोल्ड आएगा, और जब गोल्ड बाहर निकलेगा आप अपनी करेंसी को कंट्रैक्ट या और क्रेडिट को भी कंट्रैक्ट कीजिए। इससे हमारे जो बैलेंस ऑफ पेमेंट्स में डिसइक्विलिब्रियम है और जो एक्सचेंज रेट की स्टेबिलिटी है वो मेंटेन होगी। तो इसका मतलब एक्सचेंज रेट स्टेबिलिटी कैसे मेंटेन होती है, एक्सचेंज रेट स्टेबिलिटी इस तरीके से मेंटेन होती है, अगर आपके पास गोल्ड आ रहा है तो आप अपनी करेंसी को एक्सपैंड करो, क्रेडिट को एक्सपैंड करो। अगर आपके पास गोल्ड जा रहा है आप अपनी करेंसी को कंट्रैक्ट करो, क्रेडिट देना बंद कर लो, ठीक है, उसको कंट्रैक्ट कर लो। चलिए उसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, ठीक है। ये ऑलरेडी मैंने बहुत सारा पढ़ाया हुआ है, ठीक है। अब इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट है, उसको बोलते हैं प्राइस स्टेबिलिटी, ठीक है। प्राइसेस को कंट्रोल करना भी किसके किसका काम होता है, मॉनेटरी पॉलिसी का। अब इसमें दो चीजें हैं, ठीक है। या तो देखो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको प्राइसेस, प्राइसेस स्टेबल करने हैं तो आप क्या करोगे, आप प्राइसेस स्टैग्नेट करोगे। मिसाल किसी प्रोडक्ट का कोई प्राइस होगा, लेट सपोज कोई प्रोडक्ट है, इसका कुछ प्राइस होगा, इसका मतलब प्राइस को स्टेबल करने का मतलब ये नहीं है कि प्राइस को बढ़ाना नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि प्राइस को सख्त बनाना है या प्राइस को स्टैग्नेट करना है, नहीं। इसका मतलब ये है कि थोड़ा इंक्रीज तो कर सकते हैं ताकि इकोनॉमिक ग्रोथ हो जाए, ठीक है। माइल्ड इंक्रीज अगर हमने किया उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आपको सारी चीज़ों को मद्देनजर रखना है कि भाई इन्फ्लेशन उतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है, इन्फ्लेशन उतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए ताकि मार्केट में प्राइसेस बढ़ जाए, ठीक है, मार्केट में प्राइसेस बढ़ जाए और हमारी करेंसी जो है उसका वैल्यू लूज हो जाए। उन सारी चीज़ों को आपका ख्याल रखना है।
एक और आपका जो मोटिव होता है MONETARY POLICY का, ताकि फुल एम्प्लॉयमेंट हो जाए। देखो आपको पता है जब आपके पास अब फुल एम्प्लॉयमेंट कब होती है, फुल एम्प्लॉयमेंट तब होती है जब आपके पास मनी सप्लाई जो होगी वो बराबर होगी किसके, जितनी डिमांड होगी, जितनी डिमांड होगी उतनी ही सप्लाई, जितना मार्केट में डिमांड है मनी का उतना ही आप सप्लाई भी दे रहे हो, तो फुल एम्प्लॉयमेंट होगी। जाहिर सी बात है जब इन्फ्लेशन होता है, थोड़ा इन्फ्लेशन ज़रूरी है, ठीक है, इसीलिए अभी टारगेट जो है वो दो परसेंट से छः परसेंट तक टारगेट है इन्फ्लेशन का, ठीक है। थोड़ा इन्फ्लेशन ज़रूरी रखा जाता है, ठीक है, ताकि अनएम्प्लॉयमेंट ना हो जाए। चलिए ये भी एक मोटिव होता है। एक मोटिव है इकोनॉमिक ग्रोथ। हमारी जो इकोनॉमी है, क्योंकि आपको पता है हम डेवलपिंग कंट्री है, इंडिया डेवलपिंग कंट्री है, तो इसकी इकोनॉमी जो है, इसकी इकोनॉमिक ग्रोथ करनी चाहिए, ठीक है। उसके लिए भी हम क्या करते हैं, MONETARY POLICY करते हैं, हम अडॉप्ट करते हैं। क्लियर है? चलिए अब MONETARY POLICY क्या करता है काम, कैसे काम करता है, ठीक है। ये हमारे पास ये जो MONETARY POLICY है ये कैसे इकोनॉमिक ग्रोथ को सस्टेन करता है, ठीक है, कैसे प्रमोट करता है इकोनॉमिक ग्रोथ को, ये बोलता है by maintaining the equilibrium between total demand for money. आपको देखना है कि भाई डिमांड कितनी है टोटल मनी की and total production capacity and further creating favourable conditions for saving and investment. ये सारी चीजें मैंने आपको पीछे लेक्चर्स में बिल्कुल बताई है, आपको बिल्कुल सुनना है, ये, ये सारी चीजें आपके लिए उतनी जरूरी अब है नहीं, ठीक है। चलिए इसके बाद हम आगे चलते हैं नेक्स्ट पे। हमारा जो नेक्स्ट है, नेक्स्ट स्लाइड देखिए, इसको हम करते हैं ओके। चलो ये मैंने बोला आपको पहले equilibrium in the balance of payment, ठीक है, इस ये भी आपका मोटिव होता था। चलिए उसके बाद आते हैं अब ऑब्जेक्टिव्स ऑफ MONETARY POLICY। ये तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया, मुझे लगता है ये रिपीट हो रहा है, हाँ हाँ, यहां पे आपको नजर रखनी है। चलिए देखो, आपको सबसे पहले यहां पे एक और चीज आपको याद रखना है जो मैं यहां पे आपको बताऊंगा। ये जो आपके पास लाइसेंसिंग ऑफ बैंक्स है, देखो यहां पे एक और इंफॉर्मेशन आपके लिए ऐड हो जाएगी। अब एक सेक्शन आता है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट का, सेक्शन नंबर 22। सर वो क्या बोलता है? वो बोलता है कोई भी बैंक अगर किसी ने अपना बैंकिंग सिस्टम स्टार्ट किया, कोई नई नया बैंक आ गया, वो तब तक काम नहीं कर सकता जब तक कि ना वो पहले परमिशन, जब तक कि ना वो पहले लाइसेंस कहां से बनवाए, आरबीआई से वो परमिशन मांगेगा। और ये चीज कहां पे लिखा है आपको पूछा जाएगा, आपको बताना है सेक्शन नंबर 22 बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट। समझ आ रही है बात कि नहीं? उसके बाद ये भी आपको बताया जाएगा कि भाई उसको कितना आ, मतलब अमाउंट रखना है, ठीक है, यानी जो बैंक नया बनेगा उसको कितना मिनिमम कैपिटल होना चाहिए ताकि वो बैंक को ऑपरेट कर सके। तो उसके लिए 500 करोड़ रुपए होने चाहिए ताकि वो इनिशिएट करे बैंकिंग सिस्टम को। और इनिशियली पहले पहले जो बैंक खुलाता था उसके लिए पाँच ही लाख होना चाहिए था, लेकिन ये जो मिनिमम कैपिटल है, अगर पूछा गया ये मिनिमम कैपिटल ये 500 करोड़ का होना, ये आरबीआई जो डिसाइड करता है ये किस सेक्शन के तहत, किस एक्ट में करता है, कौन इसको प्रोविजन देता है ताकि ये मिनिमम कैपिटल को डिसाइड कर सके, आपको बताना है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट सेक्शन 11, ठीक है। उसके बाद आपको ये भी अगर याद रखोगे, क्या रखना याद, जो बैंक्स होते हैं, ठीक है, बैंक्स उनको अपना जो प्रॉफिट होता है, एनुअल प्रॉफिट, देखिए बैंक ने एक साल काम कर लिया, एक साल काम करने के बाद उसके पास कुछ प्रॉफिट आ गए, दैट मींस उसको कहेंगे हम एनुअल प्रॉफिट्स। अब उन एनुअल प्रॉफिट्स का 20% उनको रिजर्व कर रखना है, कहां पे, आरबीआई के पास। तो पूछा जाएगा कितना मिनिमम रखना है रिजर्व, 20% ऑफ द एनुअल प्रॉफिट्स, ठीक है। चलिए उसके बाद अब यहां पे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, देखो इसको बोल्ड भी किया गया मैंने। अब क्या बताता है, जो बैंक ओपन होता है as PSU, public sector undertaking, उसको जरूरत नहीं है कि ताकि वो परमिशन पहले आरबीआई से मांगे, ठीक है, उस ये उनको जरूरत नहीं है। जो कमर्शियल वाले बैंक्स होते हैं ये खाली उनको जरूरत होता है। उसके बाद आपको ये भी याद रखना है, यहाँ पे एक और पॉइंट मैंने लिखा हुआ है कि जो बैंक हॉलीडेज होती है, इस बैंक हॉलीडेज को कौन डिक्लेयर करता है, ठीक है, बैंक, बैंक की जो हॉलीडेज होते हैं ना ये अलग से डिक्लेयर कर, करता है, ठीक है, आरबीआई खुद करता है डिक्लेयर। कौन, अच्छा मतलब सेंट्रल इस किस एक्ट में इसको बैंक हॉलीडेज मतलब कहाँ पे मेंशन्ड है, किस एक्ट के तहत है, तो वहां पे central state government UT under negotiable instruments NI act 1881 में। चलिए उसके बाद आपके पास आएगा नेक्स्ट पॉइंट। यहां पे नेक्स्ट पॉइंट बताता है जो आपके पास बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट है सेक्शन 23, इसके तहत क्या करना है, make it, it makes it obligatory for the banks to take prior permission from RBI to open any new branch। अब देखो एक हो गया सेक्शन नंबर 22 जो मैंने ऊपर बोला बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के तहत, यानी अगर किसी बैंक को नया ही, वो नया ही बैंक आ गया, उसको अपना बैंकिंग सिस्टम स्टार्ट करना है, इनिशिएट करना है, उसको किस सेक्शन के तहत पहले आरबीआई से परमिशन मांगना है, सेक्शन नंबर 22। लेकिन अब ऑलरेडी एक बैंक था, अब उसने ब्रांच बनाना है, तो किस सेक्शन के तहत उसने अपना आ, मतलब पहले उसको परमिशन मांगना पड़ेगा आरबीआई को कि मैं नया ब्रांच खुलाऊं, तो आपको बताना है सेक्शन नंबर 23 आपको बताना है। तो आई होप ये चीजें आपको समझ आ रही होंगी। तो इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट हमारा जो है अब उसके बाद आता है एक और चीज को बोलते हैं कैपिटल अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको? कैपिटल अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी। अब मैं आपको इसको सिंपल अल्फाजों में समझाऊंगा कि ये क्या होता है क्या नहीं होता है, तो चलिए लिख ली, लिख लीजिए। जो बाकी यहाँ पे लिखा है आपको कुछ नहीं फोकस करना है, जो मैं बताऊंगा आपको उस चीज पे ध्यान देना है। देखो कैपिटल अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी क्या होता है, आप यहां पे लिख लीजिए, it is a freedom, it is a freedom with which you conduct the investment transactions, to conduct investment transactions, ठीक है। आपने कहीं पे क्या किया काम, आपने ट्रांजैक्शंस, आ, मतलब कहीं पे आपने शेयर्स खरीदा, ठीक है, आपने कहीं पे इन्वेस्ट किया, उन ट्रांजैक्शंस को कंडक्ट करवाने के लिए आपके पास कितनी फ्रीडम है विदाउट रिस्ट्रिक्शन, यानी आपको कोई रिस्ट्रिक्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है, विदाउट रिस्ट्रिक्शन, विदाउट रिस्ट्रिक्शन आपके पास कितनी फ्रीडम है कि भाई आप इन्वेस्टमेंट कहीं पे ट्रांस इन्वेस्टमेंट कहीं पे कर सको, ठीक है, आप शेयर्स किसी के खरीद सको, चाहे फॉरेन में, ठीक है, तो या यहाँ पे, तो उसको बोलते हैं कैपिटल अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी। एक इसके साथ दूसरी टर्म है, ठीक है, एक दूसरी टर्म भी है इसके साथ, क्या है वो, उसको बोलते हैं करंट अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी। क्या बोलते हैं इसको? करंट अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी, इसको वो भी बोलते हैं सीएसी, करंट अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी। ये क्या आपके पास freedom to conduct investment transactions, मतलब इन्वेस्टमेंट मतलब होता है किसी के शेयर्स आपने खरीदे हैं, ठीक है, किसी के आपने बॉन्ड्स एग्रीमेंट्स खरीदे या कहीं पे इन्वेस्टमेंट किया, ऐसा कुछ, ठीक है। लेकिन अगर आप क्या करते हो काम, आप कितनी फ्रीडम से, आप कितनी फ्रीडम से कन्वर्ट करोगे रुपीस को इनटू इंटरनेशनल करेंसी, ठीक है, आप कितनी फ्रीडम से अपनी रुपीस को इंटरनेशनल करेंसीज में कन्वर्ट करोगे विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शन, उस चीज को बोला जाता है करंट अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी। तो ये यहाँ पे कुछ एडिशनल चीजें हैं, ठीक है, अगर आप याद रखना चाहते हो तो आप रख सकते हो, ये वैसे भी उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है। इसके बाद हम चलते हैं आगे, सीधे सीधे आ जाएंगे हम नेक्स्ट। अच्छा, यहाँ पे एक और चीज है, अब आपको यह भी पूछा जाएगा, हो सकता है कि बताओ एसबीआई के सब्सिडरीज कौन से है जो फुल्ली अंडर कंट्रोल में किसके आते हैं, आरबीआई के फुल्ली कंट्रोल में आते हैं। उसको आपको याद रखना है डीआईसीजीसी, बीआरबीएनएमपीएल यहां पे लिखा हुआ है, Reserve Bank Information Technology Private Limited REBIT and Indian Financial Technology and Allied Services, ये पांच है, एक दो तीन चार, सॉरी एक दो तीन चार। अच्छा, जो पास्ट में एक और बैंक हुआ करता था उसको बोलते थे हम नेशनल हाउसिंग बैंक। पूछा जा सकता है क्या नेश कौन सा ऐसा सब्सिडरी है आरबीआई का जो अभी सब्सिडरी नहीं है? उसका नाम है नेशनल हाउसिंग बैंक। देखो ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये छोटे छोटे ये जो पॉइंट्स है इसी से एमसीक्यू बनते हैं, याद रखना इनको, छोटे छोटे पॉइंट्स को नोट डाउन कर लो। नेशनल हाउसिंग बैंक हमारे पास एक ऐसा सब सब्सिडरी है आरबीआई का जो अभी सब्सिडरी नहीं है। क्यों? क्योंकि जो आरबीआई ने इस जो इसका हंड्रेड परसेंट शेयर था किसमें, नेशनल हाउसिंग बैंक में, ये इसने देखो आरबीआई ने क्या किया, आरबीआई फुल्ली कंट्रोल करता था इस एनएचबी को यानी नेशनल हाउसिंग बैंक को, मगर इसने क्या किया काम, इसने हंड्रेड परसेंट इसको खरीद लिया, सॉरी सेल किया। किसको किया? इसने इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के हवाले कर दिया। तो इसका मतलब अब ये आरबीआई के अंडर नहीं आएगा, अब ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर आएगा। दैट मीन्स ये सब्सिडरी नहीं होगा। तो नेशनल हाउसिंग बैंक आपको याद रखना है, हो सकता है एमसीक्यू इसी पे बने। तो चलिए हम आगे चलते हैं। अब इन सब्सिडरीज के बारे में क्या क्या है, अगर किसी को पढ़ना पढ़ना है तो मेरे हिसाब से ज़रूरत नहीं है, तो अगर किसी को अब सिविल सर्विसेज के लिए जाना है तो उसको पता होनी चाहिए, तो वैसे हमारे लिए कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए इसके बाद हम चलते हैं, यहाँ पे सारा मैंने लिखा हुआ है, ठीक है। अब चलते हैं हम आगे। अब नेक्स्ट जो है वो मैं आपको यहाँ पे एक और चीज़ बताऊंगा। अच्छा, ये भी आपको दिमाग में नहीं रखना है, ठीक है। जो जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ आपको बस उसी पे फोकस करना है। चलिए अब यहाँ पे आपको ज़रूरी है, ठीक है, ये भी नहीं है, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा जहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा, कुछ दिखाने की कोशिश करूंगा, आपको वहाँ वहाँ फोकस करना है, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ था, एक मिनट, ओके, टेक्निकल नहीं, नहीं ज़रूरत नहीं है, ओके, रिसोर्स मैनेजमेंट, हाँ ये है, यहाँ पे आपको याद रखना है, ठीक है। देखिए बेटा, हमारे पास अगर पूछा गया, लेट सपोज, जो नोट्स होते हैं ना, नोट्स जो बैंक और रिजर्व बैंक के बीच में एक्सचेंज होते हैं वो दो तरह के होते हैं। एक का नाम है सॉलिड नोट्स और मल्टीलेटेड नोट्स। अब सॉलिड नोट्स कौन से नोट होते हैं? सॉलिड नोट्स वो वाले नोट्स होते हैं जो गंदे हुए होते हैं, किसकी वजह से? एक्सेसिव यूज। इसका मतलब सॉलिड सॉलिड नोट्स जो है ये डर्टी डर्टी नोट्स होते हैं। क्यों होते हैं डर्टी? बिकॉज हमने इसका एक्सेसिव यूज किया है। या या मान लीजिए आपके पास एक आ, आ, मतलब नोट है, उसको बीच में दो हिस्से हो गए, तो जो टू पीस नोट होता है ना उसको भी बोलते हैं हम सॉलिड नोट। वाइल एज जो आपका मल्टीलेटेड नोट होता है, इस नोट के दो से ज्यादा पीसेस होते हैं। सो इसका मतलब इसके दो से ज्यादा पीसेस होते हैं। अब सवाल पैदा होता है, अगर आपके पास सॉलिड नोट हुआ या आपके पास मल्टीलेटेड नोट्स हुआ तो आपको उसको करना क्या है? तो उसके लिए भी आपको क्या करना है, अगर आपके पास सॉलिड नोट हुआ, ठीक है, अगर आपके पास सॉलिड नोट हुआ, आप उसको कहीं भी किसी भी बैंक ब्रांच पे आप उसको एक्सचेंज करवा सकते हो।
लेकिन जो मल्टीलेटेड नोट्स है उसको आप किसी खास खास बैंक ब्रांच में ही कर सकते हो, हर किसी बैंक में ब्रांच में उसकी फैसिलिटी प्रोवाइडेड नहीं होती है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, ये भी याद रखना है, ये जो आपके सॉलिड नोट्स या मल्टीलेटेड नोट्स होते हैं इनका आपको एक्सचेंज दिया जाता है। अब कौन किस रूल में ये बताया गया है कि भाई यहाँ पे नोट्स रिफंड कर लो, इनको वापस पैसे दो, उस रूल का नाम है आरबीआई नोट रिफंड रूल 2009, ठीक है। तो ये आप पढ़ सकते हो। इसके बाद आप ये भी याद रख सकते हो कि भाई इस एक्ट के, इस रूल के तहत या तो अगर आपके पास डिनोमिनेशन है रुपीज ईदर फुल और under current provision either full और no value for notes of denomination up to rupees twenty is paid. अगर आपके पास बीस रुपए तक पैसे हैं, ठीक है, बीस रुपए तक, उन डिनोमिनेशंस को क्या किया जाता है, या तो आपको फुल वैल्यू दिया जाएगा या तो कुछ नहीं दिया जाएगा। वो कौन डिसाइड करेगा, वो बैंक डिसाइड करेगा, देखेगा कंडीशन क्या है नोट की, उसके हिसाब से। लेकिन अगर आपके पास पचास रुपए का नोट है या उसके ज्यादा से जो ज्यादा ज्यादा ऊपर ऊपर है, आपको या तो फुल मिल सकता है, हाफ भी मिल सकता है या नो वैल्यू भी मिल सकता है। ये डिपेंड करता है आप में जो नोट्स है उनमें कितनी आप में मतलब वो कितने कटे हुए हैं, उनमें क्या कंडीशंस है, उस पर डिपेंड कर सकता है। चलिए इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। देखिए यहाँ पे अगेन आ गया ओपन मार्केट ऑपरेशंस, है ना। तो अब यहाँ पे बताना क्या है मुझे, आपको ये चीज याद रखना है, मैंने आपको सबसे पहले बताया है ओपन मार्केट ऑपरेशंस में हम क्या करते हैं काम, गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज को सेल करते हैं, ठीक है, सेल करते हैं और बाई भी करते हैं। सो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज की को बाई करना और सेल करना किस में किया जाता है, ओपन मार्केट ऑपरेशंस में, ठीक है। अब ये किस प्लेटफॉर्म पूछा जाएगा, ये जो ओपन मार्केट ऑपरेशंस है ये किस प्लेटफॉर्म पर किया जाता है, यानी ये जो जी सिक्योरिटीज है का बाई करना या सेल करना, कोई प्लेटफॉर्म तो होने होना चाहिए ना जहां पर हम ये करें। उसका नाम है इलेक्ट्रॉनिक नेगोशिएटेड डीलिंग सिस्टम या ऑर्डर मैचिंग प्लेटफॉर्म, ठीक है। इसको बोलते हैं एनडीएस। एनडीएस मतलब negotiated dealing system, OM that means order matching. तो वहां पे हो सकता है एनडीएस ओएम ऑप्शन पूछा जाएगा, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो इसके बाद हम, अच्छा, कौन सा ऐसा डिपार्टमेंट है, कौन सा ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को सेटल करने में हेल्प करता है, यानी उनमें बॉन्ड्स बनाने में हेल्प करता है, कोई एग्रीमेंट बनाने में हेल्प करता है, उसका नाम है clearing corporation of India limited, CCIL, ठीक है, CCIL। और ये भी आपको याद रखना है, जब कभी आपको ये याद रखना है, लेट सपोज आपने सिक्योरिटीज सेटल की, आपने जी सिक्योरिटी जो है वो कौन सेटल करता है, CCIL।
जी सिक्योरिटीज को सेटल करने का काम किसका है? ठीक है, वो सीसीआईएल काम करता है। ठीक है, अब लेट्स सपोज सेटलमेंट हो गई, अब जो सेटलमेंट हो गई ना उसको एक अकाउंट में बनाया जाएगा, एक सेंट्रल बैंक में एक अकाउंट खोला जाता है। जब किसी ने जी सिक्योरिटीज बाई की या सेल की, ठीक है, मिसाल के तौर पर अभी आरबीआई के पास जी सिक्योरिटी है, वो उसने क्या किया, उसने उसको बेच दिया, सेल किया, ठीक है, ठीक है, या आरबीआई ने किसी से खरीदी जी सिक्योरिटीज। अब ये जो जी सिक्योरिटीज का सारा ये ट्रांजैक्शन है ये एक अकाउंट में बनाया जाता है, सेंट्रल बैंक के एक अकाउंट में बनाया जाता है, उसका नाम है एसजीएल या उसको बोलते हैं सीएसजीएलबी। दोनों अकाउंट्स में, ये अलग अकाउंट है, ये दूसरा। एसजीएल का मतलब क्या होता है, इसको बोलते हैं सब्सिडरी, सब्सिडरी जनरल लेजर। देखो कभी कभार सवाल बहुत आसान भी आता है, वो बताएगा कब बताओ आरबीआई या सेंट्रल बैंक में एसजीएल का मतलब क्या होता है, फुल फॉर्म बताएगा, आपको बताना है सब्सिडरी जनरल लेजर। सीजीएसएल क्या होता है, सी मतलब होता है कॉन्स्टिट्यूएंट, सी मतलब होता है कॉन्स्टिट्यूएंट, सीएसजीएल का मतलब सेम सब सब्सिडरी जनरल लेजर। इसका मतलब हो गया जी सिक्योरिटीज को सेटलमेंट कौन करवाता है, सीसीआईएल। फिर इन स, इनकी ट्रांजैक्शंस को कहां रिकॉर्ड, किस अकाउंट में रिकॉर्ड किया जाता है और कौन करता है, वो आरबीआई रिकॉर्ड करता है, किस अकाउंट में, एसजीएल में करता है। ठीक है, तो इस ये आपको जरूरी याद रखना है जो मैं आपको बता रहा हूं। ठीक है, तो चलिए हम आगे चलते हैं, नेक्स्ट अपनी स्लाइड पे चलते हैं, देखते हैं क्या इसके बाद पढ़ेंगे हम। ठीक है, अब यहां पे कुछ और चीजें आपको याद रखनी है। सर वो क्या है, देखिए, ठीक है, तो यहां पे आपको एक और चीज याद रखनी है, वो हो गया ये आपको याद रखना है, एक minute, payment and settlement system में आपको ये चीज याद रखनी है जिसको मैं यहां पे फोकस करवाऊंगा। जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, इसने मैकेनाइज्ड क्लियरिंग जो है, यानी जिसमें आपकी magnetic ink character recognition based cheque बनाई गई थी, ठीक है, उसका यूज किया गया था। आपको पूछा जाएगा जो मैग्नेटिक इंक, आपने देखा ना चेक, चेक में एमआईसीआर यूज होता है, आपको पता होना चाहिए, ये आपने पढ़ा है कंप्यूटर्स में भी कि मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन कहां पे, चेक्स जो होती है उसमें यूज किया जाता है इस टेक्नोलॉजी को। ठीक है, इसके जरिए से कोड बनाया जाता है जिसको मैग्नेटिक कोडिंग बोलते हैं। ठीक है, magnetic, magnetic ink character recognition. अब इस मैकेनाइज्ड क्लियरिंग को कहां कहां पहले लॉन्च किया गया था, तो आरबीआई ने चार मेट्रो सिटीज में इसको लॉन्च किया था। कहां? मुंबई, न्यू दिल्ली, कलकत्ता, चेन्नई। अब किस साल में? 1986 में। ठीक है, और यह भी याद रखना है आपको, कि भाई अगर आपके पास चेक का वैल्यू बहुत ज़्यादा होता था तो उसके लिए एक एक सिस्टम इंट्रोड्यूस किया आरबीआई ने किया, उसका नाम है हाई वैल्यू क्लियरिंग। ठीक है, तो अगर चेक्स का वैल्यू कितना है एक लाख से ऊपर, उसके लिए इंट्रोड्यूस क्या सिस्टम किया है आरबीआई ने, हाई वैल्यू क्लियरिंग किया है। ठीक है, तो चलिए इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। देखो ये जो सारी चीज़ें मैं बता रहा हूँ ना, एक्चुअली मैंने मॉनेटरी पॉलिसी पिछले लेक्चर में कंप्लीट किया। अब ये जो मैं पॉइंट्स बता रहा हूँ ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़े इंपॉर्टेंट लग रहे हैं मुझे, तो इसलिए मैं आपसे ये शेयर कर रहा हूँ, वरना इनकी जरूरत नहीं है, हमने ऑलरेडी मॉनेटरी पॉलिसी कंप्लीट किया है। आरबीआई ने एक और सिस्टम इंट्रोड्यूस किया, उसका नाम है चेक ट्रंकेशन सिस्टम, सीटीएस। क्या नाम है इनका? सीटीएस। अब पूछा जाएगा किस आ, किस कहां किस जगह में इसने इंट्रोड्यूस किया, आपको बताना है जो हमारी कैपिटल है दैट मींस न्यू दिल्ली में इसने ये यूज किया था। अब इसने क्या किया, देखो इस सिस्टम ने एलिमिनेट किया कि हम चेक्स को फिजिकली मूवमेंट करवाए, ठीक है, और आ, इसमें मोर सिक्योर मेथड प्रोवाइड किया गया और मोर एफिशिएंट मेथड किया गया ताकि आपकी चेक्स को क्लियर कर सका कि क्लियर कर, जा, कर, जा, कर, कर करें हम, ठीक है। आगे चलते हैं हम अपने नेक्स्ट पॉइंट पे जो हमारा यहाँ है, the Reserve Bank of India has introduced electronic clearing system ECS। ठीक है, अब ये क्यों यूज किया गया था? ईसीएस इसलिए यूज किया गया ताकि आप ट्रांसफर करें फंड्स को, ठीक है, कैसे? Electronically instead of paper instruments. जो पेपर आ, हम करते हैं ना, कागजों पे लिखते हैं ऐसे ट्रांजैक्शंस को, मतलब आ, करते हैं, ट्रांसफर करते हैं फंड्स को, उसके बजाय एक सिस्टम प्रोवाइड किया गया जिसमें आप इन फंड्स को ट्रांसफर कर सको, कैसे? इलेक्ट्रॉनिकली। चलिए इसके बाद एक और सिस्टम आपको याद रखने की जरूरत है, वो क्या है मैं आपको बताऊंगा, वो है NECS, that means national electronic clearing service, ये वाला। इसके बारे में आपको क्या याद रखना है? इसके बारे में ये याद रखना है भाई, ये आरबीआई ने इसलिए किया ताकि जो बैंक अकाउंट्स है, ठीक है, बाकी जितने भी मल्टीपल, मतलब देखो हमारे पास क्या करना था, था काम, ये हमारा एक बैंक अकाउंट है। अब इस बैंक अकाउंट से आपको बहुत सारे लोगों को पैसे देने हैं, अब वो एक साथ भेजने हैं, क्यों? अब वो अलग अलग से ट्रांजैक्शन तो नहीं करेगा, उसके लिए एक सिस्टम लाया गया, उसको बोलते हैं नेशनल इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस। ठीक है, तो ये क्या, ये क्या नाम है इसका? नेशनल इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाते हैं, एक और हमें पढ़ना है, उसका नाम है इलेक्ट्रॉनिक फंड्स ट्रांसफर। ये भी आरबीआई ने इंट्रोड्यूस किया। ये क्यों किया? ताकि जो आपका अकाउंट होल्डर है वो ट्रांसफर कर सके अपने फंड को electronically with to another account holder जो किसी अदर बैंक का होता। जो हमने ऊपर पढ़ी स्कीम उसमें अदर बैंक नहीं था, उसमें आप उसी बैंक से कर सकते थे जो उसी बैंक का दूसरा होता, मतलब उसमें फंड्स का ट्रांसफर होता। लेकिन यहां पे अगर दूसरे बैंक का भी है तो आप इलेक्ट्रॉनिक फंड्स ट्रांसफर स्कीम के तहत आप ट्रांसफ़र कर सकते हो एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट तक जो डिफरेंट बैंक्स के दरमियान होगा, वो ट्रांजैक्शंस हो सकती है इलेक्ट्रॉनिकली। फिर मैंने आपको पिछली बार भी बोला जब मैंने स्टार्ट किया था RTGS, real time gross settlement system, इसमें हमने क्या किया काम, इसमें हमने इंटर बैंक मतलब जो ट्रांजैक्शंस है उनको हमने यहाँ पे सेटल करने की कोशिश की जो एक लाख से ज़्यादा है, तो वो किस सिस्टम में होती है, real time gross settlement system, ठीक है। तो इसके बाद आपको यहाँ पे एक और चीज़ याद रखना है कि भाई रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एनकरेज किया इस चीज़ को कि हम national payment corporation of India बनाए। क्यों बनाए? ताकि ये जो हमारे पास रिटेल पेमेंट सिस्टम्स है इंडिया में, ये उसको ऑपरेट कर सके, ठीक है, रिटेल पेमेंट सिस्टम, ठीक है, ये आपको याद रखना है। चलिए अब आगे चलते हैं। देखो अब जो मुझे बताना है वो इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि वो जो मैं बताऊंगा ना वो करंट के साथ रिलेटेड है। यानी मुझे अब बताना है कि जो परसों, परसों मतलब एक तो अक्टूबर वाली जो MONETARY POLICY RBI ने दी थी उसमें क्या बोला था आरबीआई ने, और जो फिर परसों दिसंबर में उन्होंने बोली थी उसमें क्या बोला था। चलिए पहले मैं आपको मॉनेटरी पॉलिसी रिपोर्ट दिखाता हूं आरबीआई का। ये मैं आपको दिखाता हूं, ये अक्टूबर का है। ये अक्टूबर 2021 में MPC, that means monetary policy committee का रिपोर्ट आता है, उसका नाम है एमपीआर, मॉनेटरी पॉलिसी रिपोर्ट। किस, आ, किस महीने में? अक्टूबर 2021 में। अब उन्होंने क्या किया काम, ठीक है, अक्टूबर 2021, तो इसका मतलब हो गया, यहां पे आपको समझने की जरूरत है कि सबसे पहले मैं बताऊंगा जो उन्होंने ये पॉलिसी बनाई ना, उन्होंने पॉलिसी रेट्स को चेंज नहीं किया। जो पॉलिसी रेट्स थी उन्होंने वही पॉलिसी रेट्स रखी। कितने टाइम पूछा जाएगा? For eighth time in a row. इसका मतलब उन्होंने एकोमोडेटिव स्टैंस पूछा जाएगा, which stance is adopted by Monetary Policy Committee in the monetary policy issued in October 2021। आपको बताना है accommodative stance। अब सर ये accommodative stance क्या होता है? Accommodative stance होता है वो वाला stance आरबीआई का जिसमें वो रेट्स को इंक्रीज नहीं करता है, रेट्स का वैल्यू डिक्रीज करने लगता है, कट करता है, रेट्स डिक्रीज करता है, ठीक है, ताकि वो हमारे मार्केट में सप्लाई ऑफ मनी को इंक्रीज करे, सप्लाई ऑफ मनी को इंक्रीज करे। पूछा जाएगा which stance is was used in the October 2021 policy, sorry, which stance was used in the uh, monetary policy issued by MPC on October in the in the month of October 2021। आपको बताना है accommodative stance।
और यही एकोमोडेटिव स्टांस हमारे दिसंबर जो परसों हो गया, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी परसों मैंने आपको बोला पिछले लेक्चर में भी एट्थ नाइन्थ टेंथ दिसंबर को मिलता है, तब वो मॉनेटरी पॉलिसी रिपोर्ट देता है, तब भी उन्होंने यही एकोमोडेटिव स्टैंड को अडॉप्ट किया था। और ये भी आपको याद रखना है, दिसंबर एट नाइन टेन को जो मॉनेटरी पॉलिसी रिपोर्ट आया उसमें भी पॉलिसी रेट्स को चेंज नहीं किया गया। अब मैं आपको बता देता हूं कि पॉलिसी रेट्स है क्या। अभी की पॉलिसी रेट्स भी तभी, मतलब अभी जो अभी है, ये ये अक्टूबर का रिपोर्ट है लेकिन अभी की भी यही है, ठीक है। आपको याद रखना है रिपो रेट जो है वो फोर परसेंट है, रिवर्स रिपो रेट जो है वो थ्री पॉइंट थ्री फाइव है, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट जो है वो फोर पॉइंट टू फाइव है, बैंक रेट जो है वो फोर पॉइंट टू फाइव है। हालांकि ये जो रिपोर्ट है ये अक्टूबर का है, लेकिन दिसंबर के लिए भी यही है। दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी वन जो अभी करंट है तब भी रेट सेम है। क्यों? क्योंकि तब के जो पॉलिसी बनाई गई दिसंबर में, तब भी बोला इन्होंने कि भाई हम अपने इसको चेंज नहीं करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम इसके बाद क्या करते हैं, नेक्स्ट पॉइंट पढ़ लेते हैं। इसमें बाकी सारी चीज़ें आपको ये ज़रूरत नहीं है, ये सारी चीज़ें मैंने बताई है ओपन मार्केट ऑपरेशंस के बारे में, ये परचेज वगैरह, ठीक है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको ऑलरेडी क्लियर कर चुका हूं मैं। तो यहाँ पे आपको अब बताता हूं मैं, ये जो आप देख रहे हो ना यहाँ पे ये वाला, ये वाला, ये ये गवर्नर ऑफ आरबीआई का, सॉरी एट एट नाइन टेन नहीं, सिक्स्थ सेवेंथ एट्थ दिसंबर में क्या होती है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी मेट करते हैं, ठीक है। तो उसमें जो गवर्नर ने, ये गवर्नर का मतलब स्पीच है, ये जो यहां से let me no turn now turn to the deliberations of the, ये जो सारा कहा है ना, ये सारी स्पीच है किसकी, गवर्नर ऑफ आरबीआई की। अगर आप इसको पढ़ना चाहते हो मैं पीडीएफ सेंड कर लूंगा, लेकिन फिलहाल यहां पे ये सुन लो, ठीक है। तो उन्होंने क्या बोला उसमें भाई, उन्होंने बोला कि कोविड नाइन्टीन है, चलो हम रेट्स को कुछ नहीं करते हैं, ठीक है। तो उन्होंने पॉलिसी रिपो रेट को भी कुछ नहीं किया। तो अगर पूछा जाएगा जो एमपीसी के मेंबर्स थे, पॉलिसी रिपो रेट को आ, मतलब चेंज न करना, उन उसको कितने वोट्स आए थे, आपको बताना है सारे के सारे वोट्स, हंड्रेड परसेंट वोट्स, सारे जितने मेंबर्स हैं ना उन्होंने बोला हाँ पॉलिसी रिपो रेट को चेंज नहीं करते हैं। अगर पूछा गया बताओ, देखो यहां पर भी उन्होंने to retain the accommodative policy, मैंने अभी बोला ना पिछले में भी मैंने बोला अभी भी। अब अगर पूछा जाएगा कि भाई कितने लोगों ने, कितने लोगों ने एमपीसी में इस चीज को वोट किया कि भाई एकोमोडेटिव पॉलिसी स्टैंड को रिटेन किया जाए, आपको बताना है पांच लोगों ने वोट किया, एक ने वोट उसके खिलाफ किया, ठीक है। तो बाकी चीजें सेम ही रहेगी। देखो अगर मैं आपको यहां पे दिखाऊं, यहां पे उन्होंने रेट्स क्या रखी थी, देखो आप देख सकते हो यहां पे, यहां पे ये रेट्स है। Marginal standing facility rate and the bank rate remain unchanged at 4.25%. The reverse repo rate also remained unchanged. तो सारी की सारी रेट जो है वो अनचेंज ही रह गई। उसके बाद ये जो है मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट 2021 to 22 resolution of MPC, ये जो ये रिपोर्ट है ना ये दिसंबर का है, ये बिल्कुल मैंने आरबीआई से ही डाउनलोड किया है। अगर आप इसको पढ़ना चाहते हैं ना, आप इसको पढ़ सकते हैं, बट मैं आपको यहाँ पे वो चीज़ें बताऊंगा जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आपको याद रखना है ये मीटिंग कब मेट उन्होंने कब किया, तो दिसंबर 8 2021 इज द करेक्ट आंसर, ठीक है। और उन्होंने देखिए यहाँ पढ़िए, keeping the policy repo rate under adjustment facility unchanged, उन्होंने सब रेट्स को अनचेंज रखा, ठीक है, चेंज किसी किसी को नहीं लाया। अब ये भी आपको याद रखना है कि भाई जो इन जो मैंने आपको बोला था इन्फ्लेशन टारगेट होता है, उन्होंने उसको भी ऐसे ही रखा, क्योंकि इन्फ्लेशन टारगेट कितना है, चार percent with a band of plus minus two percent, यानी मतलब होता है टू परसेंट से छः परसेंट, जैसा कि मैंने इससे पहले भी आपको दिखाया। तो ये होता है हमारे पास आ, ये चीज़ें, ठीक है। चलिए फिर इसके बाद देखते हैं, अगर कुछ चीज़ें रह गई है तो मैं उसको आगे आगे लेक्चर्स में कवर करूंगा। चलिए उसके बाद आते हैं नेक्स्ट। अच्छा, ये देखने की जरूरत है यहाँ पे, यहाँ पे जो जिस जिस चीज को मैं हाईलाइट करूंगा बस आपको वो वो चीजें देखनी है, बाकी आपको कुछ भी नहीं देखना, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं क्या पढ़ना है आपको। पहला चीज भाई, जो ये हमारे पास अमेंडेड आरबीआई एक्ट होता है, कौन सा अमेंडेड आरबीआई एक्ट, ठीक है, ये प्रोवाइड करता है इन्फ्लेशन टारगेट, ठीक है। किस में लिखा है कि भाई किस एक्ट में पूछा जाएगा, किस एक्ट में लिखा गया है कि भाई जो इन्फ्लेशन टारगेट है वो सेट करेगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, आपको बताना है अमेंडेड आरबीआई एक्ट, ठीक है। और वो किसके किसको पूछ के वो करता है, यानी किससे कंसल्ट करता है, वो आरबीआई से कंसल्ट, ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है, ठीक है। तो उसके बाद आपको जो याद रखना है कि भाई आ, अच्छा बस यहाँ पे और कुछ नहीं है जो आपको याद रखना है। हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। अच्छा, नेक्स्ट पॉइंट है आपका मॉनेटरी पॉलिसी फ्रेमवर्क, यहाँ पर भी आपको कुछ नहीं याद रखना है, ठीक है। एंड देन आपका आता है यहाँ पे मॉनेटरी पॉलिसी प्रोसेस, ये जो है ना सारे आरबीआई की वेबसाइट से ही डाउनलोड किए गए हैं सारी चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या याद रखना है वो देखते हैं, कुछ है कुछ नहीं, चलिए देख लेते हैं यहाँ पे। अच्छा, यहाँ पे आपको एक चीज़ याद रखना है, ये मैं आपको रिवाइज करवा दूंगा, किस सेक्शन के तहत अमेंडेड आरबीआई एक्ट 1934 के किस सेक्शन के तहत बताया गया, इस लिखा गया है कि भाई आपको एक छह मेंबर मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बनानी है, ठीक है। तो वो आपको याद रखना है, वो सेक्शन 45 ZB है, 45 ZB है। और ये जो पहली एमपीसी मीटिंग हो गई, पहली एमपीसी कमेटी जो बनाई गई फर्स्ट, वो कब बनाई गई, 29 सितंबर 2016 में इसको बनाई गई, ठीक है। अगर पूछा जाएगा, जैसे कि मैंने आपको बोला है भाई छह मेंबर्स में होते हैं, तीन होते हैं आउटसाइड द आरबीआई, तीन होते हैं आरबीआई के ही। अब बताया पूछा जाएगा भाई बताओ आरबीआई के कौन है और आउटसाइड कौन है। सबसे पहले है गवर्नर ऑफ द आरबीआई, ये तो पता ही आपको कौन है, शक्तिकांत, ठीक है। फिर है deputy governor of the RBI, ये आप चेक करना कौन है इस वक्त। फिर होता है एक ऑफिसर आरबीआई का, ठीक है, जिसको सेंट्रल बोर्ड जो है नॉमिनेट करता है। अब ये जो ये तीन है ये आउटसाइड द आरबीआई, यानी इनको सेंट्रल गवर्नमेंट ने चूज किया है। किस किसको? प्रोफेसर आशिमा गोयल, ये अभी का है दिसंबर 2021, यानी सॉरी जो मैं अभी बता रहा हूँ ट्वेंटी नाइन्थ दिसंबर को मैंने रिकॉर्ड किया है, तो उसमें प्रोफेसर आशिमा गोयल दिखा रहा है वेबसाइट पे कि ये आपके पास एक मेंबर है एमपीसी का। And then professor Jayant R Verma, ये प्रोफेसर है Indian Institute of Management Ahmedabad, ये भी एक मेंबर है। देन डॉक्टर शशंका बिदे, ये सीनियर एडवाइजर है National Council of Applied Economic Research में, ये भी अभी क्या है, ये भी अभी आपके पास न, मतलब मेंबर है। चलिए इसके बाद चलते हैं। ओके, अब आपको पूछा जाएगा कौन सा डिपार्टमेंट, देखो आपको पता है मॉनेटरी पॉलिसी कौन बनाता है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, लेकिन पूछा जाएगा कौन सा डिपार्टमेंट मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी को असिस्ट करता है, उसका नाम है मॉनेटरी पॉलिसी डिपार्टमेंट एमपीडी, ठीक है। और पूछा जाएगा कौन सा डिपार्टमेंट मॉनेटरी पॉलिसी को ऑपरेशन में लाता है, सो ऑपरेशनलाइज करता है, ऑपरेशनलाइज करता है, उस डिपार्टमेंट का नाम है एफएमओडी, यानी फाइनेंशियल मार्केट्स ऑपरेशन डिपार्टमेंट, ठीक है, एफएमओडी। ये आप देख सकते हो, यहाँ पे स्लाइड में थोड़ा नीचे करता हूं, यहाँ पे आपको लिखा हुआ है ये, ये, आ, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे एफएमओडी यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। ये आपकी मॉनेटरी पॉलिसी को ऑपरेशनलाइज करता है, यानी शॉर्ट में इसको ये आ, मतलब आ, जो ग्राउंड लेवल पे डे टू डे ऑपरेशंस होते हैं, मॉनेटरी पॉलिसी अब आ गई, अब उसको कैसे ऑपरेट करना है, ठीक है, वो किसका काम है, फाइनेंशियल मार्केट ऑपरेशंस डिपार्टमेंट का, ठीक है। उसके बाद आप पढ़ सकते हैं यहाँ पे आ, अच्छा यहाँ पे एक और चीज़ आपको याद रखना है, तो बस इतना ही आपको याद रखना है। अब ये जो बैंक रेट होती है, मैंने आपको बोला है ना, पूछा जाएगा, हो सकता है पूछा जाएगा, ये जो बैंक रेट है ये ये किस सेक्शन में बोला गया है, आरबीआई एक्ट के किस सेक्शन में बोला गया है कि भाई आर बैंक रेट्स को आपको पब्लिश करना है। आपको पता है ना बैंक रेट पब्लिश होती है, लेकिन किस सेक्शन में बोला गया भाई जो आप रेट्स लगाओगे उसको पब्लिश भी करना है बैंक रेट, तो आपको सेक्शन 49 के तहत बोला गया, जो कि आरबीआई एक्ट 1934 का था। अब मैं बताऊंगा आपको लास्ट पॉइंट आज के सेशन का, और हमारी मॉनेटरी पॉलिसी भी कंप्लीट हो जाएगी, वो है आपका ये वाला पॉइंट, यानी ये जो आपके पास MPC that means monetary policy committee होती है, इसको कम से कम एक साल में चार बार तो मीटिंग करनी ही करनी है, फोर टाइम्स, ठीक है, फोर टाइम्स इनको मीटिंग करनी ही करनी है। तो ये हमारे पास कुछ चीज़ें थी जो मैंने आपको बता दी। आई होप आपने लेक्चर को एंजॉय किया होगा। तो असल में मैंने मॉनेटरी पॉलिसी को पिछले लेक्चर में ही कंप्लीट किया था, बट यहाँ पे मैंने कुछ ऐसे पॉइंट्स आपके लिए लाए जो मुझे लगे कि शायद एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, बिकॉज ये सेक्शंस पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन में, कौन सा किस सेक्शन के तहत फला फलाना चीज़ है, कौन किस सेक्शन के तहत फलाना चीज़ है, तो ये सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं।
अगर आपको अब ये सारी पीडीएफ भी पढ़नी है, ठीक है, जितना जितना मुझे लगा कि मुझे बोलना चाहिए उतना मैंने बोल दिया। अब अगर आप इस पीडीएफ को पढ़ना चाहते हैं, सारा पढ़ना चाहते हैं, तो आपको TELEGRAM पर मैं ये सेंड कर दूंगा, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करना ना भूले, शेयर करना ना भूले। इंशाल्लाह इंशाल्लाह अब मैं आपको बता बता देता हूँ कि हमारा अगला टॉपिक जो होगा वो होगा fiscal policy. And fiscal policy में हो सकता है दो लेक्चर या तीन लेक्चर लग सकते हैं, ठीक है, क्योंकि बड़ी पॉलिसी है, इसमें थोड़ा बजट का भी बताना पड़ेगा आपको। एंड then मैं शिफ्ट करूंगा उसके बाद फिस्कल पॉलिसी के बाद मैं जाऊंगा कहां पे, उसके बाद हम पढ़ेंगे, चलिए देख लेते हैं। इसके बाद मैंने आपको ऑलरेडी TELEGRAM पे मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि मेरा जो इसके बाद टारगेट है वो क्या रहेगा। चलो यहाँ पे भी बता ही देते हैं। सबसे पहला टॉपिक जो है बेटा, इसमें मैं पढ़ाऊंगा planned economy, planned economy versus mixed economy, sorry versus market economy आपके सिलेबस में है, ठीक है। ये हमारा अगला जो प्लान होगा, ये पहला टॉपिक होगा, इसमें हम एक लेक्चर लाएंगे। फिर दूसरा टॉपिक जो मेरे टारगेट में है वो है इकोनॉमिक ग्रोथ, यहां पे लिखते हैं। सो दूसरा जो है वो है economic growth and its measurement, ठीक है। और इससे पूछे गए हैं बहुत सारे क्वेश्चन किस में, जेएसए में मैंने देखे देखे, ठीक है। तो इकोनॉमिक ग्रोथ को मैं कंप्लीट करूंगा, मे बी दो से तीन लेक्चर्स लग सकते हैं, मिनिमम टू मैक्सिमम थ्री लग सकते हैं। देन मेरा टारगेट रहेगा आपका characteristics and problems of developing economy. So characteristics of developing economy में एक लेक्चर काफी है, वो उतना बड़ा नहीं है। देन लास्ट टॉपिक जो होगा मेरा, जो टारगेट में रहेगा, पढ़ना तो सारा है, फिलहाल मैं बताऊंगा कुछ दिनों के लिए ये हमारा टारगेट रहेगा। तो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स इन इंडिया, ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक रहेगा। इसके लिए मुझे लगभग दो या तीन लेक्चर्स लग सकते हैं। तो यहाँ पे मैक्सिमम मेरे लिए आठ दिन लग सकते हैं, यानी आठ लेक्चर्स लग सकते हैं, और मिनिमम मुझे छः लेक्चर्स तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो मैं कोशिश करता हूं कि आपके लिए मिनिमम लेक्चर्स लाऊं, लेकिन उसमें मैक्सिमम इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया for what's reason, so give it a like and don't forget to share it. And हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।